Hello friends, pari de cuisine में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक air fryer recipe. फ्रेंड्स, अक्सर कोई छोटी मोटी भूख हो या फिर कोई पार्टी हो या फिर फेस्टिवल हो, हम namkeen matri जरूर बनाते हैं, लेकिन आपने अक्सर ये namkeen matri फ्राई करके ही बनाई होगी। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ oil free namkeen matri. आज हम इसे airfryer में बनाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास airfryer नहीं है तो आप इसे फ्राई करके भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं और हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप airfryer में ये मटरी एक बार जरूर बनाएं, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो देर नहीं करते, शुरू करते हैं हमारी आज की recipe namkeen matri.
सबसे पहले हम मैदे से डो लगाएंगे। अगर आपके पास भी मेजरिंग कप नहीं है तो आप इस प्रकार एक कप ले लें या फिर कोई भी बाउल ले लें। मैंने यहाँ पर एक कप लिया है और मैंने यहाँ पर इस कप से दो कप मैदा लिया है। आप इस प्रकार दो कप मैदा ले लें और यहाँ पर मैंने इसी कप से वन फोर्थ कप ऑयल लिया है। अगर वेट में बोलूँ तो अगर आपने 200 ग्राम मैदा लिया है तो आप इसमें 50 ग्राम ऑयल डाल लें। मैंने इसमें वन फोर्थ कप ऑयल मिला दिया है। अब आप अपने स्वाद अनुसार इसमें नमक मिला दें। मैंने यहाँ पर वन एंड हाफ टी स्पून नमक डाल लिया है। अब एक टीस्पून मैंने यहाँ पर अजवाइन ली है। आप अजवाइन को हथेली पर रखकर दोनों हाथों से इस प्रकार रगड़ कर डालें, इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब आप ऑयल, मैदा, नमक और अजवाइन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। आप अभी इसमें पानी ना मिलाएं। आप अपने हाथों की हेल्प से अच्छे से इसे मसल लें। फ्रेंड्स, कुछ लोग बोलते हैं कि मैंने मोन अच्छे से डाला था फिर भी मेरी मटरी अच्छी नहीं बनी। उसका एक टिप ये भी है कि आप मैदे और ऑयल को इस प्रकार उंगलियों से रगड़ते रहें। अगर आप इसे इस प्रकार मसलेंगे तो आपकी मटरी यकीनन बहुत ही कुरकुरी बनेगी, क्योंकि ऑयल आपके मैदे पे पूरी अच्छी तरह से लग जाता है और आपकी मटरी को कुरकुरा बना देता है। अब आप इसे इस प्रकार मुट्ठी में बंद करके देख लें। अगर ये मुट्ठी बंद हो रही है तो इसका मतलब है कि आपका मोन ठीक डल गया है, और अगर आप इस प्रकार नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल और मिक्स कर लें। अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते हुए एक डो तैयार कर लें। आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी मिलाएं, एक साथ पानी ना डालें। मैं अक्सर एग्ज़ाम के दिनों में बच्चों के लिए ये मटरी बनाकर रख देती थी, क्योंकि बच्चों का पढ़ाई करते हुए कुछ ना कुछ खाने का मन करता है और उनकी फिजिकल एक्टिविटी होती नहीं है, तो हमें उन्हें कुछ हेल्दी देना होता है। इसलिए मैं बिना फ्राई की हुई ये मटरी बनाकर रख देती हूँ, तो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है और उनकी हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छी होती है।
और सबसे अच्छी बात, ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होती। आप इसे डिब्बे में डालकर एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं और बच्चे जब चाहें इसे निकाल कर खा सकते हैं। हमारा डो बनकर रेडी हो गया है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमारा डो ना तो ज़्यादा टाइट है और ना ही ज़्यादा लूज़ है। आप इस प्रकार डो तैयार करके इसे कुछ देर के लिए ढककर रेस्ट होने के लिए छोड़ दें।
अब हम मैदे से मटरी बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए आप इस डो में से एक पेड़ा काट लें और फिर उसे हथेली से इस प्रकार रोल कर लें। इसे बेलने से पहले आप सरफेस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लें ताकि ये चिपके ना, और अपने बेलन पर भी आप थोड़ा सा ऑयल लगा लें। अगर आप इस प्रकार बेलन पर ऑयल लगा लेंगे तो आपको मटरी को बेलने में आसानी होगी। अब हम इसे बेलन से बेल लेते हैं। इसे बेलते हुए आपको कोई भी शेप का ध्यान नहीं रखना है, बस आप इसे बेल लें। इसके किनारे अगर टेढ़े मेढ़े भी हो रहे हैं तो कोई फ़िक्र की बात नहीं है। आप देख सकते हैं हमने इसे इतना मोटा रख लिया है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। इस प्रकार आप रख लें। अब आप एक पिज़्ज़ा कटर ले लें और फिर आप इसके किनारों को कट कर दें। जो भी टेढ़े मेढ़े किनारे हैं वो सब कट जाएंगे और एक स्क्वायर पीस हमारे सामने आ जाएगा। अब आप इसकी पतली पतली लंबी लंबी स्ट्रिप्स काट लें। हाँ, अगर आपको लंबी लंबी स्ट्रिप्स नहीं भी काटनी तो आप इसके दो पीस भी कर सकते हैं या फिर आप अपने अनुसार कोई और डिज़ाइन भी कट कर सकते हैं। अब आप इस सारी स्ट्रिप्स को एक प्लेट में रख लें। जब आप अपनी मटरी बना रहे हो उसी बीच में ही आप 200 डिग्री पर अपने airfryer को 3 से 4 मिनट के लिए प्रीहीट कर लें। जब तक हमारा airfryer गर्म होता है तब तक हम अपनी बाकी की बची हुई मटरी को बना लेते हैं। आप इस प्रकार फिर से कट करके अपनी मटरी, सारी मटरी रेडी कर कर रख लें। हमारा airfryer प्रीहीट हो चुका है। अब आप इसकी बास्केट को बाहर निकालें और अब आप इसमें अपनी बनाई हुई मटरी को इस प्रकार रखें कि वो बिल्कुल भी ओवरलैप ना हो। आप देख सकते हैं हमने बिना ओवरलैप किए हुए अपनी मटरी को रख दिया है। तो बस अब हम बिना फ्राई किए हुए अपनी मटरी को airfryer में रेडी करेंगे। अब आप इसमें 10 मिनट का टाइमर लगा दें और 10 मिनट में आपकी मटरी रेडी होगी। लेकिन फ्रेंड्स, जब 5 मिनट हो जाएं तब आप अपनी बास्केट को बाहर निकालें और आप इस प्रकार बास्केट को शेक करें। इससे आपकी मटरी हर तरफ से क्रिस्पी होगी और उस पर कलर भी बहुत अच्छा आएगा। हमारे 10 मिनट पूरे हो चुके हैं और अब हम खोलकर देखते हैं। वाओ, आप देख सकते हैं हमारी oil free matri बनकर रेडी हो गई है। आपको इसकी आवाज़ से ही पता लग रहा होगा कि ये कितनी कुरकुरी बनी है। तो फ्रेंड्स, आप इस प्रकार अपनी बाकी बची हुई मटरी को बनाकर रेडी कर लें। जब तक हमारी airfryer में मटरी बनती है, मैं उन लोगों को भी बता देती हूँ जिनके पास airfryer नहीं है।
आप फ्रेंड्स इस प्रकार एक कढ़ाई में ऑयल गर्म कर लें और अपनी बनी हुई मटरी ले लें। आप अब इसमें मटरी को फ्राई कर लें। फ्राई करने से पहले फ्रेंड्स आप अपने ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म कर लें और मटरी डालते हुए आप अपने गैस को सिम कर लें। आपको अपनी मटरी को कम आंच पर ही सेकना है, तभी ये क्रिस्पी और कुरकुरी बनेगी। आप इसे इस प्रकार हिलाते रहें जब तक कि इस पर बहुत सुंदर गोल्डन सुनहरी रंग ना आ जाए। आप देख सकते हैं कुछ ही मिनटों में इसके ऊपर बहुत अच्छा कलर आ गया है। अब आप इसे छानकर एक प्लेट पर निकाल लें और इसी प्रकार आप बाकी बची हुई मटरी को भी फ्राई कर लें। तो फ्रेंड्स, जब तक आप अपनी मटरी को फ्राई कर रहे थे, दूसरी तरफ हमारा एयर फ्रायर भी विदाउट ऑयल हमारी मटरी को रेडी कर रहा था। तो हमारी मटरी तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये है हमारी विदाउट ऑयल मटरी और ये है हमारी ऑयल के साथ मटरी। लेकिन दोनों ही मटरी देखने में और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। मैं आपको दिखाती हूँ ऑयल फ्री मटरी। ये भी फ्राइड मटरी की तरह ही क्रिस्पी बनी है। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। अगर आप भी मेरी तरह इस हेल्दी, क्रिस्पी और टेस्टी मटरी खाना चाहते हैं तो जल्दी से किचन में जाइए। पर हाँ, जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये हेल्दी recipe आप ही के लिए नहीं बल्कि सबके लिए बहुत ज़रूरी है। Thank you.